ऑल इंडिया किसान संघर्ष कोऑर्डिनेशन कमेटी AIKSCC ने आज फिर से भारत बंद का आह्वान किया था, जिसे बहुत से राजनीतिक दलों का समर्थन भी मिला है। भारत बंद का असर आज सुबह आठ बजे से ही Bihar की सड़कों पर दिखाई दे रहा है। राष्ट्रीय जनता दल, कांग्रेस और वाम दल आज तीनों कृषि बिलों के विरोध में फिर से सड़कों पर दिखाई देंगे। जानकारी के लिए बता दें, आज बंद होने की वजह से यातायात प्रभावित हो सकता है। वाम दलों ने एनएच जाम करने की बात की है, जिससे कि लंबी दूरी का सफर तय करने में मुसीबतें आ सकती हैं। Bihar में चलने वाली बसें भी इस बंद से प्रभावित होंगी। 120 लोकल बसें और लंबी दूरी की कम से कम 200 से अधिक ऐसी बसें हैं जो इस चीज से प्रभावित होने वाली हैं। पटना के बुद्धा स्मृति पार्क से AIKSCC के बैनर के साथ 11 बजे से विरोध मार्च निकालना शुरू कर दिया जाएगा। आपको ये भी बता दें कि सुबह करीब 8 बजे से ही किसानों ने एस एच टू और एन एच वन थर्टी नाइन पर आगजनी कर जाम कर दिया है। औरंगाबाद के कर्मा रोड पर बहुत कम वाहन दिखाई दे रहे हैं। इस वक्त तक कोई राजनीतिक दल भी वहां बहुत ज्यादा सक्रिय नजर नहीं दिख रहा। हालांकि राजद के कार्यकर्ताओं ने औरंगाबाद की सड़कों पर उतरना शुरू कर दिया है। महागठबंधन के कार्यकर्ताओं ने सुबह से ही एन एच ट्वेंटी एट को जाम कर दिया है। समस्तीपुर रोसड़ा मार्ग पर भी जाम कर प्रदर्शन किया जा रहा है। खगड़िया में भी कुछ ऐसे ही दृश्य देखने को मिल रहे हैं। बंद समर्थक राजेंद्र चौक पर टायर जलाकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। बलुआही बस स्टैंड के पास एन एच थर्टी वन को भी जाम कर दिया गया है। वहां जन अधिकार पार्टी के नेता टायर जलाकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। पूर्णिया, मुंगेर, बेगूसराय और समस्तीपुर में भी विपक्षी दलों के कार्यकर्ता व समर्थक सड़कों पर उतर चुके हैं। समस्तीपुर ताजपुर में रोड पर सुबह से ही गाड़ियों की लंबी कतार लगी हुई है। किशनगंज के बहादुरगंज में भी राजद के नेताओं ने सड़कें जाम कर दी है। आपको ये भी बता दें कि राजद के नेताओं ने पावापुरी रेलवे स्टेशन पर राजगीर से नई दिल्ली जा रही श्रमजीवी एक्सप्रेस को भी रोक दिया है। जानकारी के लिए आपको ये भी बता दें कि जब भारत बंद की घोषणा हुई थी तब ये बातें कही गई थी कि ये शांति प्रिय विरोध प्रदर्शन होगा, आम लोगों को कोई दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। किसान नेता बलदेव सिंह ने कहा था कि ये आंदोलन केवल पंजाब के किसानों का नहीं बल्कि पूरे देश का है। आंदोलन को मजबूत बनाने के लिए हमने भारत बंद का आह्वान किया है, जो कि सुबह 8 बजे से लेकर शाम तक चलेगा। इस दौरान दुकानों और कारोबारों को बंद रखा जाएगा। हरियाणा, पंजाब और राजस्थान में सभी मंडियां बंद रहेंगी, लेकिन शादी के कार्यक्रमों को बंद से छूट दी जाएगी। एम्बुलेंस और आपातकालीन सेवाओं को छूट रहेगी।
ये भी कहा गया था कि दूध, फल, सब्जी पर रोक होगी, लेकिन इमरजेंसी सुविधाओं में कोई बाधा नहीं डाली जाएगी, ना ही किसी की शादी या बारात में कोई दिक्कतें होंगी। पिछले कई दिनों से किसान मानसून सत्र में लाए गए तीनों कृषि बिलों के विरोध में सड़कों पर हैं। अभी तक किसानों और केंद्र सरकार के बीच में पांच बैठकें हो चुकी हैं, जो किसी नतीजे पर नहीं पहुंची हैं। कल यानी कि 9 दिसंबर को फिर से सरकार और किसानों के बीच बातचीत होने वाली है। देखते हैं कि आज भारत बंद में विरोध प्रदर्शन में और क्या-क्या रूप दिखाई देते हैं। आज की हर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल के साथ लगातार बने रहें। इस खबर में इतना ही। अगर आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो जनता जंक्शन के पेज को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप हमें YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमारी टीम से Instagram और Twitter पर भी जुड़ सकते हैं। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त जो जानकारी दिखाई दे रही है, आप उसकी मदद से डोनेशन के रूप में हम तक अपना सहयोग पहुंचा सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मैं हूं सौम्या राठी, कैमरे के पीछे खड़े हैं पप्पू सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन।